Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to smart CG update. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन की। तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं कि जो d.El.Ed के कैंडिडेट हैं, d.El.Ed के स्टूडेंट हैं, ठीक है, जो d.El.Ed में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनको ट्वेल्थ में कितना परसेंट होना अनिवार्य है, यानी कि कितना मिनिमम परसेंट होना अनिवार्य है ताकि वो d.El.Ed कर सकें। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो है एक क्राइटेरिया फिक्स किया हुआ है कि उससे नीचे वाले परसेंट वाले कैंडिडेट d.El.Ed नहीं कर पाएंगे। तो उसी के बारे में ये पूरा वीडियो है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव है। तो चलिए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, ताकि जब भी मैं इसी तरह के वीडियोज़ अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए अपने इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बहुत ही छोटा सा यहाँ पर इंफॉर्मेशन देना है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन में। यहाँ दिया हुआ है कि प्री प्री डीएड परीक्षा में, तो ये d.El.Ed है, प्री d.El.Ed परीक्षा में सम्मिलित होने की अर्हताएं यहाँ पर दी गई हैं कि डीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए निम्नलिखित अर्हताएं होंगी। तो सबसे पहला तो यहाँ दिया गया है कि वह भारत का नागरिक हो, जो कि आप होंगे ही। सेकेंड में ये कहा गया है कि हायर सेकेंडरी यानी कि कक्षा बारहवीं अथवा उसके कम समकक्ष परीक्षा में कम से कम पचास प्रतिशत के साथ उत्तीर्ण हो। अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, अन्य पिछड़ा वर्ग, क्रीमी लेयर को छोड़कर, तो जो ओबीसी, एसटी, एससी के जो कैंडिडेट होंगे एवं राज्य सरकार के नियमों के अनुसार संवर्ग के अभ्यर्थियों के लिए अंकों में पाँच प्रतिशत की छूट व्यवस्था होगी, छूट की व्यवस्था होगी। तो यहाँ पर साफ शब्दों में ये कहा गया कि कम से कम आपके फिफ्टी परसेंट होने चाहिए। बट आप अगर जो है छूट के क्राइटेरिया में आते हैं, छूट के कैटेगरी में आते हैं, जैसे कि एस टी, एस सी, ठीक है, एस सी, एस टी और O B C creamy layer हैं, ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर हैं, तो यहाँ पर आपको पाँच परसेंट की जो है छूट दी जाती है। इसके अलावा और भी जो है राज्य सरकार के नियमों के अनुसार अगर आपको कोई छूट मिलती है तो आपको पाँच परसेंट की यहाँ पर छूट दी जाएगी। इसके बाद यहाँ पर यह कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थी को जो प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ की परीक्षा में प्री डीएड प्री d.El.Ed परीक्षा में प्रोविजन प्रवेश दिया जाएगा, यानी कि जिन्होंने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया हुआ है बट उनका रिजल्ट आया नहीं है तो उनको प्रोविजनल प्रवेश दिया जाएगा, परंतु उन्हें ऑनलाइन विकल्प फॉर्म भरते भरने के समय प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण उत्तीर्ण का प्रमाण पत्र प्रस्तुत होगा। यानी कि ऑनलाइन जब वो विकल्प भरेंगे, ठीक है, तो उनको क्या है कि प्री d.El.Ed में बैठने के लिए दिया जाएगा। जो एग्ज़ाम आप लोग दे चुके हैं उसमें बैठने तो दिया जाएगा, लेकिन जब वो काउंसिलिंग के लिए ऑनलाइन विकल्प का फॉर्म भरेंगे, काउंसिलिंग के लिए फॉर्म भरेंगे, उस समय तक उनको प्लस टू की एग्ज़ाम उत्तीर्ण होना चाहिए, प्लस टू उनको पास होना चाहिए, यानी कि ट्वेल्थ उनको उत्तीर्ण होना चाहिए, तभी उनका जो है आगे काउंसिलिंग हो पाएगा। तो बस यही जानकारी थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, ये आपको जानकारी देनी थी। तो I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और उसके बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।